क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं PNJUNCTION के बारे में। आप लोगों ने पहले ही ये पढ़ लिया होगा कि पी और एन टाइप के सेमीकंडक्टर्स बनाए जाते हैं, और PNJUNCTION की बात जब की जाती है तो वहां पे दोनों सेमीकंडक्टर को, यानी कि पी टाइप को भी और एन टाइप को भी एक ही प्लेट पे लाके, एक ही सेगमेंट पे लाके आपस में डिफ्यूज कराया जाता है, ऐड कराया जाता है, जोड़ा जाता है, और जो मटेरियल निकल के आता है वो होता है PNJUNCTION। यानी कि it is a combination of P type semiconductor and N type semiconductor. Well, ये नाम से तो क्लियर है, मगर क्या इतना आसान है पी टाइप और एन टाइप को एक साथ लेके आना और आपस में जोड़ देना और बन जाएगा वो? और अगर है तो फिर करते कैसे होंगे, समझो इस बात को। मान लो कि एक हमारे पास प्लेस है या एक कोई चीज़ है, ये हिस्सा है, ठीक है, इस पे आप लेके आए अपना पी टाइप सेमीकंडक्टर, उठा के रख दिया। यहाँ पे हम रखते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर, चलो मैं बनाता हूँ यहाँ पे पर्पल कलर से, ये है आपका पी टाइप सेमीकंडक्टर, ये आपने यहाँ पे उठा के रख दिया। अब इस पी टाइप सेमीकंडक्टर पर इमेजिन करो कि आप एक एल्युमिनियम फॉइल लगा रहे हो। क्या लगा रहे हो? Aluminium foil. अच्छा, एल्युमिनियम फॉइल ऑब्वियस सी बात है, जब आप लगाओगे इसके ऊपर तो उस एल्युमिनियम फॉइल को आप हीट करना, तो जैसे प्लास्टिक की पन्नी को हीट करते हैं और उसके मोम्स जो है वो बाहर ऐसे ड्रॉप्स की फॉर्म में गिरते हैं ना, उसी प्रकार से एल्युमिनियम फॉइल को जब इसके ऊपर लगा दोगे, किसके ऊपर आप लगा दोगे? एन टाइप के ऊपर, ठीक है, एन टाइप के ऊपर, ध्यान रहे पी पे नहीं, क्योंकि एन में होता है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, एन में जो होते हैं इलेक्ट्रॉन्स की संख्या ज़्यादा होती है। इलेक्ट्रॉन्स वाले सेमीकंडक्टर के ऊपर आपने लगा दिया एक एल्युमिनियम फॉइल। अब एल्युमिनियम फॉइल के ऊपर होते हैं पॉजिटिव चार्ज, यानी एल्युमिनियम में होते हैं पॉजिटिव चार्ज, तीन प्लस चार्ज वो दे सकता है आपको। अब इसके ऊपर एन टाइप के ऊपर एल्युमिनियम फॉइल लगा रखा है और आपने उसको हाई टेम्परेचर लेट से 580 डिग्री सेल्सियस पे हीट किया, तो जैसा मैंने बताया था एल्युमिनियम के जो है छोटे छोटे ड्रॉप्स जो है एटम जो है इसमें गिर जाएंगे, पिघल के गिर जाएंगे। अब एन टाइप के अंदर आ गया आपके पास पॉजिटिव नेचर का पार्टिकल्स, तो हो गया ना डोप, हो गया ना। पॉजिटिव वाला होता है पी टाइप और नेगेटिव वाला होता है एन टाइप, तो एन टाइप में आपने किसी भी प्रकार से कर दिया ना पॉजिटिव चार्ज को इन्फ्लुएंस, तो बन गया आपका सेमीकंडक्टर। इतना ही आसान था भाई। किसी की मर्जी है कि नहीं मैं तो एन टाइप में नहीं करूंगा ये काम, मैं तो पी टाइप में एन को डोप करूंगा, राइट, या पी टाइप में एन को मिक्स करूंगा, तो यार वो भी बंदा ये काम कर सकता है। वो कैसे करेगा, वो पी टाइप को रखेगा, अब यहाँ पे लेट से वो पी टाइप को रखेगा और एल्युमिनियम फॉइल की जगह फॉस्फोरस फॉइल के उसके ऊपर रख के हीट कर देगा और सेम कहानी हो जाएगी, राइट। तो जो चीज़ बन के आता है उसे हम कहते हैं PNJUNCTION। एक बार फॉर्मल डेफिनेशन रीड कर ले। When a p-type semiconductor crystal is brought into close contact with n-type, एक तो यार ये तरीका है कि दोनों को कांटेक्ट में ले आओ, द रिजल्टिंग अरेंजमेंट, जो अरेंजमेंट बन के आता है उसे हम कहते हैं PNJUNCTION या फिर जंक्शन डायोड, ठीक है, जिसके दो एंड्स होते हैं ना उसे हम कहते हैं डायोड, ठीक है। तो इसके एक पी वाला एंड हो गया और एक एन वाला एंड हो गया, ठीक है, उसे कहते हैं जंक्शन डायोड या PNJUNCTION। अब बात करते हैं फॉर्मेशन कैसे बनाया जाए। तो जैसा मैंने आपको बताया, इसको यार फॉर्मल डेफिनेशन में रीड करते हैं।
अगर आपको बनाना हो पीएन JUNCTION तो आप क्या एक काम करो, the N type and P type silicon crystal are cut into thin slices, ठीक है। एन टाइप और पी टाइप सिलिकॉन क्रिस्टल को छोटे-छोटे स्लाइसेस में कट कर लो, बहुत छोटे-छोटे। इमेजिन करो कि आप पनीर के स्लाइसेस कट कर रहे हो, उतने छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया। If a wafer on N type silicon, uh, N type silicon and aluminium foil is placed, तो जो आपने वो वेपर कट किया ना, वो पनीर का वेपर कट किया है, ठीक है, मान लो कि पनीर की जगह आपने पी टाइप का वेपर कट किया या एन टाइप का वेपर कट किया, तो अगर आपने एन टाइप का वेपर कट, कट किया ना, तो एन के ऊपर वही डालना है, एल्युमिनियम फॉइल प्लेस कर देना है, फिर उसको हीट करना है, हीट करोगे तो फिर वो डिफ्यूज हो जाएगा। एल्युमिनियम किसमें डिफ्यूज हो जाएगा, सिलिकॉन में, ठीक है, एन टाइप में एल्युमिनियम डिफ्यूज हो गया। और इसी प्रकार से आप पी टाइप के अंदर भी जो है वो आप डिफ्यूज कर सकते हो, राइट। तो इस प्रकार से या तो डिफ्यूजन से कर लो या फिर क्लोज कॉन्टैक्ट में लाके कर लो, आपका बन गया पीएन JUNCTION। आगे बढ़ते हैं, देखो पीएन JUNCTION कुछ इस प्रकार से प्रतीत होता है, मतलब अगर आप देखोगे ना तो कुछ इस ज-, ऐसा दिखता है पीएन JUNCTION। ये वाला पार्ट है पी, जहां पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स जो होते हैं वो होते हैं होल्स, और ये है एन, जहां पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। तो ब्लैक है आपका इलेक्ट्रॉन्स और ये जो आपको व्हाइट व्हाइट दिख रहा है ये है होल्स, ठीक है। अब जहां पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर है इसका मतलब नहीं है वहां पे दूसरा चार्ज कैरियर नहीं होगा, वहां पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे, मगर उसकी बात हम आगे करेंगे, पहले इसको समझते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है another way make a PN junction is by diffusion of phosphorus into P type. या तो आप फॉस्फोरस को पी टाइप में डिफ्यूज कर दो, सेम चीज है। हाँ, आपको क्या करना है, पी टाइप का उठाना है एक सेमीकंडक्टर, उसके ऊपर फॉस्फोरस की प्लेटिंग करनी है, फॉइल लगाना है, जो मर्जी है, उसको हीट करना है और बन जाएगा आपका आगे। The vapour of which PN junction is formed is cut into small pieces. अब जो वेपर बन के आया ना उसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लो, ठीक है। उसको अब देखो, आप इमेजिन करो, यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ, ये आपका था पी टाइप, ठीक है। इसके ऊपर इमेजिन करो एक और चीज़ कि आप मान लो कि इसके ऊपर ऐसे ना आप ये फॉस्फोरस की कवरिंग कर देते हो, और कवरिंग करने के बाद आप इसको करते हो हीट, आप करते हो इसको हीट, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप जब इसको हीट करोगे तो ये पिघलने लग जाएगा, पिघल पिघल के कुछ ऐसे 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 पिघल पिघल के वो चला जाएगा इसके अंदर, ठीक है, समझ में आ गया। अब जब पिघल के चला गया तो पर्पल के अंदर चला जाएगा। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कैसा दिखेगा वो, इमेजिन करो वो चला गया उसके अंदर, ठीक है। तो जाने के बाद ना वो कुछ ऐसा दिखेगा, इसके अंदर यहाँ पे चला जाएगा, ठीक, फॉस्फोरस, ठीक। जाने के बाद जब ये मिक्स हो गया, इंटरमिक्स हो गया, तो उसके बाद आप क्या करो, अब ये बहुत, ये थ्री डी में होगा, ठीक है, थ्री डी में होगा मतलब ये बहुत ज़्यादा थिक होगा, इसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा होगी, आपको स्लाइसेस में कट कर लेना है। अब इमेजिन करो स्लाइसेस में कट करने के बाद मैं यहाँ पे आपके लिए ड्रॉ करता हूँ, कुछ इस प्रकार से एक स्लाइसेस बन के आएगा, ठीक है। इस स्लाइस को ना कनेक्ट करा दो ऐसे बैटरी से, ठीक है, एक स्लाइस को एक बैटरी से कनेक्ट करा दो और बन गया आपका पीएन जंक्शन। तो I hope कि आप थोड़ा बहुत विजुअलाइज कर पाए होगे इस चीज़ को। तो ये था पीएन जंक्शन, पीएन जंक्शन का फॉर्मल इंट्रोडक्शन, प्रिपरेशन। अब हम पीएन जंक्शन में कुछ होने वाले घटनाओं का भी जिक्र कर लेते हैं। सबसे पहले जो चीज़ आती है वो है depletion region and barrier electric field in a PN junction. तो डिप्लीशन रीजन क्या होता है? जो important process occurs during the formation of a PN junction. जब आप बना रहे होते हो ना पीएन जंक्शन को, तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आती है सामने। पहला है डिफ्यूजन और दूसरा है drift. Okay, we know that in N type semiconductor electrons are majority charge carrier. आप यहाँ पे नोटिस करो एन टाइप में जो है ये एन टाइप है, ये इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मेजोरिटी चार्ज कैरियर है, ठीक है। एंड, uh, ओके, और पी टाइप के अंदर and in P type semiconductor holes are majority charge carriers और वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी होते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो इस पी टाइप के अंदर होल्स जो है वो मेजोरिटी और इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी और वाइस वर्सा इसमें। आगे बढ़ें, When PN junction is formed due to difference in concentration of charge carrier in two region of PN junction, the electrons from N diffuses through the junctions into P region and holes from P region diffuses into N region. तो जब आपने इनको आपस में कनेक्ट करा दिया ना, तो P का, क्यों-, क्योंकि P के अंदर जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स। तो जो माइनॉरिटी होते हैं वो जाना चाहते हैं दूसरी तरफ, क्योंकि ये जो है ना यहाँ पे ये आपको माइनॉरिटी दिख रहे हैं, तो आपको मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखाता हूँ। ये वाले जो है, ये वाले ये इस तरफ जाना चाहेंगे और ये वाले जो हैं ये इस तरफ आना चाहेंगे, ठीक है, क्योंकि इधर इनको ज़्यादा ज़्यादा क्या मिलेगा, होल्स मिलेगा। ये मोस्टली ये पॉजिटिव है और ये मोस्टली ये नेगेटिव है। तो ये जो नेगेटिव है, कौन से वाले नेगेटिव, ये वाले नेगेटिव ये कोशिश करते हैं इस तरफ चले जाएं और ये वाले जो पॉजिटिव है ये कोशिश करते हैं इस तरफ आ जाए, ठीक है, इस तरफ, ओ सॉरी, ये वाले जो नेगेटिव है ये चाहते हैं इस तरफ आ जाए और ये वाले नेगेटिव चाहते हैं इस तरफ चले जाएं, ठीक है। तो ये जो इनका डिफ्यूजन होता है ना, ठीक है, डिफ्यूजन का क्या मतलब होता है, इंटरमिक्सिंग होना। तो इधर से उधर जब चार्ज जाते हैं तो उस दौरान करंट प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि चार्ज मोशन में आने चाहिए बस करंट के लिए। I again repeat, charge motion में आने चाहिए और चार्ज मोशन में आ गए, अब चार्ज मोशन में आ गए तो करंट प्रोड्यूस हो जाता है और इसी करंट को हम कहते हैं डिफ्यूजन करंट। यानी कि अगर कोई आपसे आसान भाषा में पूछे व्हाट इज डिफ्यूजन करंट, तो आप लिखोगे कि the motion of minority charge carrier, minority charge carriers from N to P or N P to N creates a current, creates a current called diffusion current. I hope ये बात समझ गए होंगे, ठीक है। माइनॉरिटी चार्ज कैरियर के द्वारा स्थापित किए गए करंट को, विद्युत को आप कहते हो डिफ्यूजन करंट। तो I hope यार टिपिकल हिंदी आपको समझ आ गई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं, ठीक है भाई, डिफ्यूजन करंट भी स्टेब्लिश हो गया, ठीक है, अक्रॉस द जंक्शन, जंक्शन के अक्रॉस में डिफ्यूजन करंट इनकी वजह से स्टेब्लिश हो गया। अब आगे क्या होगा, when an electron diffusion from diffuses from N region to P region of PN junction, जब इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज होता है N वाले इलाके से P वाले इलाके में, अब देखो यहाँ पे ये है आपका एन वाला, ठीक है। तो एन, एन में से जो इलेक्ट्रॉन्स है वो किस तरफ जाएगा, पी की तरफ जाएगा। एन के इलेक्ट्रॉन्स अगर जब पी की तरफ जाएँगे, ठीक है, और सिमिलरली पी के इलेक्ट्रॉन्स, देखो शुरू शुरू में समझने की कोशिश करो, अच्छे से बताता हूँ मैं आपको। इसको मिटाया, ये तो थे नहीं ना पहले, पहले ये थे नहीं, इस पूरे में भरा हुआ था ये वाला होल्स और इस पूरे में भरा हुआ था इलेक्ट्रॉन्स। ये जो इलेक्ट्रॉन है, ओ सॉरी होल है, ये होल ट्रेवल कर गया इस तरफ, ठीक है, ये होल ट्रेवल कर गया इस तरफ, तो यहाँ पे जो वैकेंट स्पेस रह गया वो बन गया इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। और यहाँ पे थे ये ब्लैक वाले इलेक्ट्रॉन्स, तो ये इलेक्ट्रॉन ट्रेवल कर गया इस तरफ, तो यहाँ पे वैकेंट रह गया होल का, होल हो गया फिर पॉजिटिव, राइट, ये बात समझ में आ गया, ठीक है। तो ये ट्रेवलिंग की वजह से क्या हो गया, ट्रेवलिंग की वजह से हो गया डिफ्यूजन करंट। अच्छा आगे अब तो यही बता रखा है कि जब इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज होते हैं एन रीजन से पी रीजन की तरफ, पी एन JUNCTION में, it leaves behind an ionized donor atom in N region and having positive charge which is immobile as it is bonded to the surrounding atom. तो यार बड़ा आसान है, वही बात कह रखा है कि जब ये डिफ्यूज होंगे, इलेक्ट्रॉन इधर डिफ्यूज होंगे तो कुछ चार्ज छोड़ के जाएँगे, वो पॉजिटिव चार्ज छोड़ के जाएँगे, और जब होल्स डिफ्यूज होंगे तो वो नेगेटिव चार्ज छोड़ के जाएँगे पी एन JUNCTION के अंदर। ओके, तो इस तरीके से पी एन JUNCTION के अंदर ना पॉजिटिव स्पेस और नेगेटिव स्पेस क्रिएट हो जाते हैं रेस्पेक्टिव पोजीशन पे। जैसे अगर आप यहाँ पे नोट करो तो यहाँ पे हो गया पॉजिटिव स्पेस आ गया और यहाँ पे नेगेटिव स्पेस क्रिएट हो गया। ओके, उसी तरीके से बता रखा है कि भाई होल्स के अंदर क्या क्या क्रिएट होता है, तो होल्स जब जाते हैं तो नेगेटिव स्पेस क्रिएट करके जाते हैं, तो ये पॉजिटिव स्पेस और ये नेगेटिव स्पेस ये क्रिएट हो गया। अब समझो, ये जो आप फिर से देखो, ये पॉजिटिव स्पेस और ये नेगेटिव स्पेस को हम क्या कहेंगे आगे जाके, तो यहाँ पे मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। The space charge region on both side of PN junction which has immobile ions and is devoid of any charge carrier will form a region called depletion region. Okay, तो जो ये इलाका है ना, ये वाला इलाका जहाँ पे पॉजिटिव आ गया एंड वाले में और नेगेटिव आ गया पी वाले में, तो ये पर्टिकुलर एरिया जो है ये कहलाता है डिप्लीशन रीजन, ठीक है। डिप्लीशन रीजन, फिर से समझो, डिप्लेक्ट मतलब अब इस एरिया में कुछ और नहीं हो सकता, कोई मोबिलिटी वगैरह होगी नहीं, क्योंकि इन्होंने कब्जा कर लिया यहाँ पे, राइट। तो ये हो गया आपका डिप्लीशन रीजन। अब मैं इसको मार्क कर देता हूँ डिप्लीशन रीजन को, तो आपको मैं यहाँ पे मार्क करके दिखाता हूँ। वेल, ये बेसिकली हो गया आपका डिप्लीशन रीजन, ठीक है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि फिर इनका मन नहीं करेगा इधर जाने का, ये भी तो एक तरीके से होल्स हैं, ये भी होल्स इधर जाने की कोशिश करेंगे, बट अब ये रीजन इतना ज़्यादा हो गया कि इनको इसको क्रॉस करके जाना पड़ेगा और ऐसा संभव है नहीं, ठीक है। जैसे ये इधर जाएँगे, जैसे समझो कि ये होल्स है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स होल्स के पास जाएँगे तो इलेक्ट्रॉन्स होल्स मिलकर न्यूट्रलाइज हो जाएँगे, राइट। तो यार ये इनके लिए बहुत मुश्किल है जाना इस तरफ, ठीक है। इन सिमिलरली इसके लिए इधर आना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो ये रीजन बन गया एक तरह से डिप्लेक्ट कर रहा है चीज़ों को, मोशन को अब डिप्लेक्ट कर रहा है। ओके, तो आपको ये भी समझ आ गया कि डिप्लीशन रीजन क्या होता है, डिफ्यूजन क्या होता है, ड्रिफ्ट क्या होता है।